नमस्ते मेरी पूरी यूट्यूब फैमिली। आज हमने बनाया है एक ऐसा टेस्टी नाश्ता जिसके आगे समोसा, कचौरी, बर्गर सब फैल होने वाले हैं। हम बची हुई रोटियों से और बचे हुए ही आटे से एक टेस्टी नाश्ता बनाएँगे जिसे बच्चे हमेशा खा के खुश रहते हैं। बाहर का कुछ भी नहीं खाएँगे अगर उन्हें ऐसा नाश्ता मिल जाता है तो। तो ये नाश्ता हमने कैसे बनाया है, चलो देख लेते हैं। अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। यहाँ पे हमने उबले हुए तीन आलू लिए हैं और इन आलूओं को हमने हाथों से ही मैश कर लिया है। ज़्यादा बारीक मैश नहीं करना, बस ऐसे रहे थोड़े थोड़े से आलू के जो पीस हैं वे दिखते रहे। तो ये देखिए, फिर इसमें एकदम बारीक काटी हुई, कटी हुई हरी मिर्च डाली है। जैसा बच्चा खाते हैं वैसे ही डालना। हरी मिर्च मैंने तीन एकदम बारीक काट कर डाल दी है। एकदम बारीक कटा हुआ ही यहाँ पे हमने प्याज डालना है। ज़्यादा मोटा मोटा सा प्याज नहीं काटना है, बारीक काटना है। तो इन चीज़ों को हम मिला लेते हैं, पहले हाथ से ही मिला लेंगे अच्छे से, ये मिक्स हो जानी चाहिए आलू के साथ प्याज और मिर्च। तो ये देखिए हाथों से ही मिक्स हो रही हैं। तो इसको मिलाने के बाद फिर हम डालेंगे इसमें धनिया, जो कुटा हुआ थोड़ा सा हल्का सा दरदरा होता है, और आधी चम्मच इसमें नमक डालेंगे। ये भी आप स्वाद अनुसार ही डाल लें। थोड़ी सी हम चुटकी भर हल्दी डालेंगे, जो ये आलू मसाला बनेगा वो एकदम कलर में भी अच्छा बने। थोड़ी सी कलर की लाल मिर्च डाल देंगे। तो इससे अलावा हम और मसाले नहीं डालेंगे, इन्हीं से इतने अच्छी आलू मसाला बन के ये तैयार होगा। तो इन चीज़ों को अच्छे से पहले मिला लेते हैं। तो देखिए अब इसे हम इसमें इतनी अच्छी खुशबू आ गई है और इसके जो दो तीन से जो नमक मसाले होते हैं वे वही डाले हैं, इसके अलावा कुछ ज़्यादा नहीं डाला। थोड़ी सी कसूरी मेथी डालनी है, ये ज़रूर है, इससे तो और भी अच्छा जो नाश्ता है उसमें टेस्ट बन जाता है। अगर हरा धनिया है तो वो भी ज़रूर डालें, हमारे पास नहीं था तो हमने नहीं डाल सके हम। तो यहाँ पे देखिए गुथा हुआ आटा है, ये सुबह का आटा है और अभी इसको मैं दोपहर में बना रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए इसकी क्या करनी है, इस तरह इस तरह से एक बड़ी सी इसकी रोटी बना लेनी है, बड़ा सा बेल लेना है इसको अच्छे से। देखिए मैं पूरा बड़ा बेल रही हूँ, पूरी लोई की एक बड़ी सी लोई की पूरी एक बड़ी रोटी बना लेनी है और इसके हमने छोटी छोटी सी रोटियां बनानी है पूरी जितनी। तो इससे क्या हुआ कि कटोरी से काट सकते हैं हम आराम से। तो कटोरी ली है, तो ये देखिए ऐसी जो नीचे से जिसकी जो कटोरी होती है ना नीचे से कटवाड़े होते हैं, मतलब कि आराम से रोटी को काट दे, वो ऐसी कटोरी लेनी है। तो ये देखिए आराम से ना सारे पूरी साइज में ये निकल आएंगी, जितनी निकलती है उतने निकाल लेते हैं और फिर बाकी इसको फिर से लोई बना के फिर से बेल के ऐसी ही फिर बाद में हम पूरियाँ भी निकाल लेंगे। तो ये देखिए जो बचा हुआ आटा है उसको निकाल लेते हैं।
ये आराम से हमारी एक साथ में देखिए सारी पूरियाँ बनके तैयार हो जाएँगी। एक साथ में ही हम पूरे परिवार के लिए नाश्ता ये तैयार करके दिखाएँगे। तो यहाँ पे देखिए सारी पूरियाँ हैं जो इनको उठा लेंगे और जो बाकी का आटा बचा है उसको भी ऐसे ही बेल के प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए अच्छे से निकल जाते हैं ये। तो यहाँ पे देख सकते हो कितनी सारी पूरियाँ हो गई हैं। तो इन पूरियों को अब हमने क्या करना है, एक तवा रखना है। तवा अच्छा सा हल्का सा गर्म होना चाहिए। उसके ऊपर हम एक एक करके इन पूरियों को रख देते हैं। यहाँ पे जितनी तवे पे आ जाती है उतनी ही हम इस पे डाल लेंगे और दोनों साइड से इसको हल्का हल्का सा सेक लेना, मतलब ये आटा कच्चा नहीं रहना चाहिए, सिक जाना चाहिए। तो ऐसे ही एक साइड पलटने से दूसरी साइड फिर से पलट लेंगे। एकदम जो हमारा तवा है तेज़ नहीं होना चाहिए, मीडियम गैस पे इसको आराम से सेक लेते हैं। देखिए इस तरीके से कितने अच्छे से ये छोटी छोटी सी पूरियाँ हमारी बनके तैयार हो चुकी हैं। ये देखिए दोनों साइड से ना आटा हमारा सिक चुका है अच्छे से। ये जो पूरियाँ बनी है वे कच्ची नहीं है। तो इन्हें अब हम निकाल लेते हैं। इतना ही इन्हें सेकना था, गैस पे नहीं सेकना है इसको, तवे पे ही सेक के इनको उतार लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने जितनी पूरियाँ बनाई थी छोटी छोटी सी वो सारी सेक ली है ऐसे ही तवे के ऊपर। तो अब हमने इन पूरियों से एक टेस्टी नाश्ता बना के तैयार करेंगे। तो देखते हैं कैसे बनाएँगे हम। तो यहाँ पे देखिए दो, पहले दो ले लेते हैं हम, छोटी जो पूरियाँ हैं ये दो पूरी रख लेते हैं। इनके ऊपर लगाएँगे हम टमाटो केचप। अच्छे से ना पूरी पूरी के ऊपर फैला लेते हैं, कवर कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए अच्छे से इसको कवर कर लेते हैं। एक नहीं, दोनों पूरियों के ऊपर इसे फैलाना है, एक नहीं दोनों के ऊपर। अब हमने इस पे क्या करना है, जो हमारा आलू मसाला हमने बना के रखा था ना एकदम टेस्टी वाला खुशबू वाला, वही इसके ऊपर रखना है। अच्छे से इसको भी ऐसे ही फैला देना पूरी रोटी के ऊपर, ये निकलेगा नहीं, अच्छे से ऐसे ही सेट हो जाएगा ये।
तो पूरी रोटी के ऊपर मतलब पूरी के ऊपर इसको फैला लेते हैं। और जो दूसरी पूरी थी हमारी वो इसके ऊपर रख के अच्छे से इसको दबा देना है। ये देखिए निकलेगा नहीं कुछ भी इससे, अच्छे से दोनों साइड से ये ऐसे बंद हो जाएगा। तो ऐसे ही हम जितनी पूरी हमारी बनी है सारी ऐसे ही करके रख लेते हैं। तो ये देखिए ये भी इसके ऊपर ही मैंने रख ली है और अच्छे से दबा देंगे इसको। तो ऐसे ही सारी पूरियाँ बना के रख लेते हैं। तो ये देखिए एक साथ ही सारी बन के तैयार हो चुकी हैं। अब एक साथ ही हमने इनको तैयार करना है। तो इसके लिए हमने बड़ा सा तवा लिया है। तो इसके ऊपर ज़रा सा तेल में हम इनको बनाएंगे, ज़्यादा तेल नहीं लगाएंगे, बस ज़रा से तेल तवे के ऊपर ऐसे फैला देंगे। और जो हमारी पूरियाँ बन के हमने एकदम टेस्टी नाश्ता जो बना के रखा है उसको सेकने के लिए एक एक करके इसके ऊपर रख लेती। तो ये देखिए सारा नाश्ता जो रोटी का बनाया था वो इसके ऊपर आ जाता है। और दोनों साइड से हमने ना इसको एकदम अच्छे से सेकना, एकदम क्रिस्पी सा नाश्ता। तो घुमा घुमा के भी आप ऐसे पलट के दोनों साइड से इसको अच्छे से सेक लेना। ये सिक जाएगा ना, एकदम टेस्टी लगेगा। अंदर तो इसके जो आलू की फीलिंग हमने तैयार करके डाली है वो भी एकदम मस्त है, लेकिन बाहर से इसका थोड़ा सा क्रिस्पी होना भी ज़रूरी है। तो इसलिए हम इसको दोनों साइड से पलट के इस तरीके से सेक लेंगे। तो ये देखिए हमारा जो नाश्ता है बच्चों की फेवरेट का नाश्ता है। बच्चे वैसे ऐसा खा के खुश रहेंगे कि बाहर का जो छुट्टियों में बर्गर समोसा ये सब मांगते हैं ना, तो ये घर पे ऐसे बनाए और बाहर से सब कुछ उनका छुटवा दे। ये देखिए अच्छे से तैयार हो चुका है ना, ये एकदम बर्गर जैसे लगेंगे ये। तो हमारा ये नाश्ता तो मिनटों में देखिए बन के तैयार हो गया। और इसके अंदर जो मसाला है ना, ये देख सकते हो कितना अच्छा तैयार हुआ था। तो ये तो अब हमारा हो गया है छोटे जो बचे हुए नाश्ते आटे से बनाया है ये नाश्ता। और हमारे पास अब क्या है कि रोटियां भी बची हुई है, उन्हीं से भी हम बनाएंगे। तो यहाँ पे दो रोटियां बची हुई है, तो इससे भी आपको बना के दिखाएंगे। जौन सा भी तरीका आपको अच्छा लगता है वही ट्राई कर ले। वैसे तो दोनों नाश्ते एकदम मस्त है खाने में। ये देखिए मैंने दोनों रोटियों के ऊपर क्या किया है, टमाटो कैसे फैला दिया है। और जो आलू मसाला हमने तैयार किया था वो इसके ऊपर लगा देना है दोनों रोटियों के ऊपर एक साथ। तो अब इस रोटी को क्या करना है, देखिए दिखने में भी कितने सुंदर लग रही है, तो खाने में कितनी लाजवाब होगा ये नाश्ता। तो इसको फोल्ड कर देते हैं दोनों रोटियां।
ये देखिए अच्छे से तैयार हो गया। और फिर से वही बस एक चम्मच तवे पे हमने तेल डालना है। तेल को अच्छा सा गर्म होने देंगे और इन रोटियों को रख लेते हैं। दोनों रोटियां, दोनों जो ये रोटियां हैं अच्छे से सिक जाएंगी दोनों साइड से, एकदम ऐसी क्रिस्पी सी हो जानी चाहिए देखिए। और खाने में इतनी टेस्टी, आप छोटी मोटी भूख के लिए भी इसे बना के तैयार करके खा सकते हो। और बचा हुआ अगर आपके पास आटा है या फिर रोटियां हैं तो तब भी आप इसे बना के बेशक खाए, बड़ा ही मस्त लगता है ये नाश्ता। तो आज की जो रेसिपी हमने बनाई है बचे हुए गुथे हुए आटे से और बची हुई रोटियों से, अगर आपको ये पसंद आई है दोस्तों तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। ये देखिए हमारा जो नाश्ता था मिनटों में बनके एक साथ ही पूरे परिवार के लिए।